नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। हमारे लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि बहुत जल्द Indian navy S R double A M R का पीएफटी मतलब फिजिकल फिटनेस टेस्ट का फुल डिटेल्स वीडियो लेके आने वाला हूं। आज के वीडियो में हम उसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। जो नए हैं वो डिस्क्रिप्शन पे या फिर आई बटन से इंडियन नेवी रिलेटेड जो भी वीडियो हमारे चैनल पर है वो सब वीडियो देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा कि ऐसे ही डिफेंस, गवर्नमेंट जॉब्स और एजुकेशन रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को क्लिक कीजिए। अब बिना किसी देर किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की पूरी जानकारी लेने के लिए बिना स्किप किए देखते रहिए आज का वीडियो। वीडियो के लास्ट में बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा जो कि आपको पीएफटी सेंटर में बहुत काम आएगा। चलिए दोस्तों, विस्तार में जान लेते हैं पूरा डिटेल्स, एक्चुअली में क्या क्या होता है और आपसे क्या क्या करवाया जाता है और कहां कहां पर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। सबसे पहले होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में देखा जाता है पीएफटी का एडमिट कार्ड जो कि बहुत ज़रूरी है और एक valid ID card with xerox copy जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म के समय सबमिट किया था वो होना चाहिए, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट चेक किया जाएगा ओरिजिनल प्लस जेरोक्स, तभी आपको एंट्री मिलेगा। फिर अंदर जाने के बाद और एक बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा जिसमें आपका सब ओरिजिनल कॉपी चेक किया जाएगा, मार्कशीट, सर्टिफिकेट और बाकी जो आपका डॉक्यूमेंट्स है सब। इस सब के बाद आपका अपना बैच नंबर मिल जाएगा और आपके हाथ में भी बैच नंबर का स्टैम्प दे दिया जाएगा। इन सब चीज़ों के बाद शुरू होगा आपका पीएफटी मतलब फिजिकल फिटनेस टेस्ट। अब देखते हैं पीएफटी में क्या क्या करवाया जाता है। ये है इंडियन नेवी का सेलर एसएसआर डबल ए एमआर का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। सबसे पहले लिखा हुआ है qualifying in physical fitness test is mandatory for selection, मतलब सिलेक्शन के लिए आपको पीएफटी क्लियर करना ही पड़ेगा। जरूरी बात, candidate undergoing PFT will do so at their own risk, मतलब आप अपने रिस्क पर पीएफटी देने के लिए जा रहे हैं, मतलब आपका अगर कुछ हो गया तो उसके लिए इंडियन नेवी जिम्मेदार नहीं रहेगा। इसीलिए आप जब पहुंचेंगे उधर, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद वो लोग अपना एक बॉन्ड पर साइन करवा लेंगे जिसमें लिखा होगा अगर आपको कुछ हो जाता है तो इंडियन नेवी उसके लिए जिम्मेदार नहीं रहेगा। सबसे पहले आता है रनिंग, जो है 1.6 किलोमीटर इन 7 मिनट्स। दोस्तों, इंडियन आर्मी में 5.45 मिनट्स होता है, इंडियन एयरफोर्स में 6 मिनट होता है, लेकिन इंडियन नेवी में सबसे ज्यादा 7 मिनट बहुत टाइम होता है 1600 मीटर के लिए। अगर थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे, नहीं भी करेंगे तो आराम से क्लियर हो जाएगा। उसके बाद 20 स्क्वाट्स लगाना होता है, मतलब उठक बैठक। सुनने में आसान लगता है लेकिन है बहुत हार्ड। वो लोग जैसे बोलेंगे आपको वैसे करना पड़ेगा, थोड़ा सा भी गलती हुआ तो आपको पॉइंट मिल जाएगा, मतलब आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। इंडियन नेवी में टोटल 3 चार्ज मिलता है, उठक बैठक और पुशअप्स का। पुशअप्स 10 करना होता है उसमें भी आपको तीन चांस मिलता है। पहली बार नहीं हुआ, गलत हो गया तो फिर आपको चांस मिलेगा, उस बार भी गलत हो गया तो फिर आपको चांस मिलेगा, उस बार भी गलत हो गया तो आप सीधा डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। ये है रूल्स। अब डिटेल्स में आपको बताता हूँ 1.6 किलोमीटर रनिंग में क्या होता है। सात मिनट के अंदर 1600 मीटर का रनिंग कंप्लीट करना होता है। इंडियन आर्मी में जैसा रूल्स है कि पहले जो 15-20 बच्चे हैं उनको ही खींच लेते हैं, फिर क्लोज कर देते हैं, लेकिन इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स में ऐसा कुछ नहीं है। जो लोग भी जितने भी सात मिनट के अंदर 1.6 मतलब 1600 मीटर कंप्लीट कर लेंगे वो सबको अगले स्टेप के लिए क्वालिफाई कर दिया जाएगा, मतलब स्क्वाट्स के लिए क्वालिफाई कर दिया जाएगा। उसके बाद कैसे होता है ये रनिंग, इंडियन आर्मी में क्या होता है, बहुत सारे दोस्तों इंडियन आर्मी के रैली में गए होंगे, जानते हैं 500 से 700 बच्चे एक साथ छोड़ा जाता है रनिंग के लिए। लेकिन इंडियन नेवी में ऐसा कुछ नहीं होता। मिनिमम 250 से 300 कैंडिडेट एक साथ छोड़ा जाता है रनिंग के लिए। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता, ये बहुत आसान है। उसके बाद स्क्वाट्स के लिए 10 से 15 बच्चों का ग्रुप होता है। वो जो इंस्ट्रक्टर होते हैं एक साथ बोलते हैं अप डाउन, जब अप बोलेंगे आपको ऊपर उठना है, डाउन बोलेंगे नीचे झुकना है। सेम प्रोसेस है पुशअप्स का। थोड़ा सा भी गलती हुआ तो फिर आपको दो चांस मिलेगा। इन टोटल तीन चांस में अगर गलती हो गया तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। ज़्यादातर बच्चे डिस्क्वालीफाई नहीं होते, ज़्यादातर बच्चों का पॉइंट मिलता है मेडिकल में। दोस्तों अगले वीडियो में हम लोग बताएंगे कि मेडिकल कैसे होता है इंडियन नेवी में, टोटल क्या क्या कैसे कैसे पॉइंट मिलता है, कहाँ पर क्या क्या चेकिंग होता है, आपको क्या क्या करके जाना है, सब कुछ डिटेल में बताया जाएगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जो ज़रूरी बात बताने वाला हूँ वो है पीएफटी सेंटर में जाने से पहले आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स है उस सब का जेरोक्स कॉपी 15 से 20 कॉपी करवा लेना है और पासपोर्ट साइज फोटो लेना है 22 कॉपी, जो कि एक महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। आप जब जाएंगे उधर ये चीज बहुत काम आएगा। अब रात के टाइम में जाएंगे, तकरीबन 5 बजे से उधर पीएफटी सेंटर खुल जाता है और जो प्रोसेस है शुरू हो जाता है, इसीलिए आपको ये सब लेके जाना है याद से। दोस्तों और एक ज़रूरी बात, इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स का नया सीरीज आने वाला है, जिससे आप जान पाएंगे कैसे भर्ती होता है, कैसे पीएफटी, पीईटी, पीएमटी होता है और कैसे मेडिकल होता है। दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइए। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।